Hello friends and welcome to learn easy. दोस्तों, ये हमारे आधुनिक भारतीय इतिहास की श्रृंखला का बारहवां पार्ट है और इसके पिछले पार्ट में हमने चर्चा की थी कंपनी के अधीन गवर्नर जनरल्स भाग तीन की और यह कंपनी के अधीन गवर्नर जनरल्स और वायसराय का चौथा भाग है। जैसा कि हमने पिछले वीडियो में चर्चा की थी लॉर्ड एलिगन तक के कार्यकाल के बारे में, आइए उससे आगे बढ़ते हैं और जानते हैं लॉर्ड एलिगन के बाद के प्रमुख कार्यकाल किस किस के हुए और उनके महत्वपूर्ण बिंदुओं पर। तो लॉर्ड एलिगन के बाद जो कार्यकाल आया वो सर जॉन लॉरेंस का हुआ। सर जॉन लॉरेंस का कार्यकाल अठारह ईस्वी से अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी तक रहा। इसके कार्यकाल जो मुख्य युद्ध हुआ वह भूटान का युद्ध था, जिसमें भूटान ने अंग्रेजों पर आक्रमण किया और यह युद्ध अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में हुआ। अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में अंग्रेजों का भूटान से युद्ध हुआ, जिसमें भूटान की हार हुई और भूटान की हार के पश्चात दोनों ने, अंग्रेजों ने और भूटान ने आपस में संधि कर ली। अफगानिस्तान के संदर्भ में जॉन लॉरेंस ने हस्तक्षेप की नीति अपनाई और इस नीति को इतिहास में policy of masterly of inactivity, policy of masterly of inactivity या शानदार निष्क्रियता के नाम से जाना जाता है। तो सवाल कई बार इससे पूछा जाता है कि शानदार निष्क्रियता या policy of masterly of inactivity की नीति किसने अपनाई? तो policy of masterly of inactivity या शानदार निष्क्रियता की नीति सर जॉन लॉरेंस ने अफगानिस्तान के खिलाफ अपनाई। आगे बात करते हैं, जॉन लॉरेंस के कार्यकाल में मुख्य राज्यों में अकाल पड़ा, जिसमें उड़ीसा में अठारह ईस्वी में और बुंदेलखंड और राजपुताना में अठारह सौ अड़सठ और उनहत्तर ईस्वी में अकाल पड़ा। तो इसके कार्यकाल में जो अकाल पड़ा वो उड़ीसा, बुंदेलखंड और राजपुताना में पड़ा। चैम्पवेल हेनरी के नेतृत्व में इसने एक अकाल आयोग की स्थापना की। अकाल आयोग की एक स्थापना की इन अकाल के जांच के लिए, उसका नेतृत्व चैम, चैम्पल हेनरी ने किया। चैम्पल हेनरी के हेनरी के नेतृत्व में एक अकाल आयोग की स्थापना की। अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में भारत और यूरोप के बीच दूरसंचार व्यवस्था को गति मिली और दोनों के बीच समुद्री टेलीग्राफ की शुरुआत हुई। तो समुद्री टेलीग्राफ की शुरुआत सर जॉन लॉरेंस के कार्यकाल में अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में हुई। समुद्री टेलीग्राफ की जो शुरुआत हुई वो अठारह सौ पैंसठ में जॉन लॉरेंस के कार्यकाल में हुई। लॉरेंस के कार्यकाल में ही भारतीय वन विभाग की स्थापना हुई। भारतीय वन विभाग की जो स्थापना हुई वो जो जॉन लॉरेंस के कार्यकाल में हुई। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं लॉर्ड मेयो के कार्यकाल की। लॉर्ड मेयो का कार्यकाल अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी से अठारह सौ बहत्तर ईस्वी तक रहा।
1870 में भारत में मेयो ने विकेंद्रीकरण की शुरुआत की। तो 1870 में मेयो ने भारत में विकेंद्रीकरण की शुरुआत थी। इसने आयकर में बदलाव करके उसमें एक प्रतिशत की वृद्धि की और इस वृद्धि करने के साथ इसने बजट के घाटे में जो बढ़ोतरी थी, जो बजट का घाटा था, उसमें कमी लाई। तो विकेंद्रीकरण के साथ लॉर्ड मेयो ने कर में वृद्धि की एक प्रतिशत, जिससे बजट बजट के घाटे में कमी आई। भारत की पहली जनगणना मेयो के कार्यकाल में 1871 में हुई। भारत की जो पहली जनगणना हुई वो मेयो के कार्यकाल में अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में हुई और जो जनगणना थी वह रिपिन के कार्यकाल से नियमित रूप से होने लगी। और ये जो भारतीय जनगणना है जो अभी तक चली आ रही है, हर दस साल के बाद जो होती है, अभी लेटेस्ट में 2011 में हुई, तो वो जो है सबसे पहले लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में हुई और इसके बाद रिपिन के कार्यकाल से नियमित रूप से होने लगी। 1872 में कृषि विभाग की स्थापना लॉर्ड मेयो ने की। बंबई और मद्रास में नमक कर में वृद्धि की। लॉर्ड मेयो ने बंबई और मद्रास में नमक कर में वृद्धि कर दी। लॉर्ड मेयो ने अजमेर में एक मेयो कॉलेज की स्थापना की। तो अंग्रेज अजमेर में मेयो कॉलेज की स्थापना लॉर्ड मेयो ने की। 1872 ईस्वी में अफगानिस्तान में इसकी चाकू मारकर हत्या कर दी गई और यह भारत का पहला वायसराय था जिसकी हत्या उसी के ऑफिस में हुई। अफगानिस्तान में इसके ऑफिस में ही चाकू मारकर इसकी हत्या कर दी गई और यह पहला वायसराय था जिसकी हत्या उसी के ऑफिस में हुई। इसके बाद जो कार्यकाल रहा वो लॉर्ड नॉर्थब्रुक का था और इसका कार्यकाल अठारह सौ बहत्तर ईस्वी से अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी तक रहा। इसके कार्यकाल में पंजाब का कूका आंदोलन हुआ जो अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में हुआ। पंजाब का कूका आंदोलन अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में हुआ और लॉर्ड नॉर्थब्रुक के कार्यकाल में हुआ। बंगाल और बिहार में इसके कार्यकाल में अकाल पड़ा। इसने बड़ौदा के राजा मल्हार राव गायकवाड़ को 1875 ईस्वी में भ्रष्टाचार और कुशासन के आरोप के कारण गद्दी से हटाकर इसके भाई के दत्तक पुत्र को राजा घोषित कर दिया। इसने बड़ौदा के जो राजा थे मल्हार राव गायकवाड़, उनको अठारह सौ पैंसठ में उन पर भ्रष्टाचार और कुशासन का आरोप लगाया और गद्दी से हटाकर इसके भाई के दत्तक पुत्र को राजा घोषित कर दिया। इसके कार्यकाल में लॉर्ड नॉर्थब्रुक के कार्यकाल में स्वेज नहर खुल गई, जिससे भारत और ब्रिटेन के मध्य व्यापार में अत्यधिक वृद्धि हुई। 1875 ईस्वी में Prince of Wales King Edward सप्तम भारत की यात्रा पर आए।
अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में नॉर्थ ब्रुक ने गृह नीति के विरुद्ध इस्तीफा इस्तीफा जो है दे दिया, अपना इस्तीफा सौंप कर इसने अपने कार्यकाल का अंत कर लिया। इसके बाद जो कार्यकाल हुआ वो लॉर्ड लिटन का हुआ। लॉर्ड लिटन का कार्यकाल 1876 से 1880 ईस्वी तक रहा। इसके कार्यकाल में जो मुख्य बातें हुई उस पर नजर डालते हैं। लेकिन जो लॉर्ड लिटन था वह एक उपन्यासकार, लेखक और साहित्यकार भी था। यह एक प्रसिद्ध उपन्यासकार, लेखक और साहित्यकार था। इसके कार्यकाल में भारत में भीषण अकाल पड़ा, जिससे प्रभावित जो क्षेत्र थे उसमें पंजाब, हैदराबाद, मैसूर, मद्रास, बम्बई और संपूर्ण मध्य भारत इससे प्रभावित था। लॉर्ड लिटन के कार्यकाल में भारत में अकाल पड़ा और इसमें प्रभावित क्षेत्र पंजाब, हैदराबाद, मैसूर, मद्रास, बम्बई और संपूर्ण मध्य भारत था। इस अकाल की जांच के लिए इसने रिचर्ड स्ट्रेची की अध्यक्षता में एक आयोग का गठन किया। तो जिस अकाल आयोग की इसने गठन किया उसकी जो अध्यक्षता की वो रिचर्ड स्ट्रेची ने की। आगे बात करते हैं, एक जनवरी अठारह ईस्वी में ब्रिटेन की महारानी विक्टोरिया को कैसर हिंद की उपाधि से सम्मानित करने के लिए एक विशाल दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया। तो दिल्ली दरबार का आयोजन जो था वो महारानी विक्टोरिया को कैसर हिंद की उपाधि से सम्मानित करने के लिए किया गया और ये एक जनवरी अठारह ईस्वी में हुआ। अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में वर्नाकुलर एक्ट पारित किया, जिसमें भारतीय भाषा के समाचार पत्रों पर प्रतिबंध लगा दिया। जो वर्नाकुलर एक्ट पारित हुआ अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में लॉर्ड लिटन के कार्यकाल में, उसमें भारतीय भाषा के समाचार पत्रों पर प्रतिबंध लगा दिया। इस एक्ट का जो समर्थन किया वो पायनियर अखबार ने किया। तो वर्नाकुलर एक्ट का समर्थन पायनियर अखबार ने किया। इस एक्ट पर, वर्नाकुलर एक्ट पर एन एस बनर्जी ने कहा यह आसमान से हुए वज्रपात के समान है। जब वर्नाकुलर एक्ट पारित हुआ तो इस पर एन एस बनर्जी ने कहा कि यह आसमान से हुए वज्रपात के समान है। लॉर्ड लिटन ने सिविल सेवा में प्रवेश की आयु में कमी कर दी और इसने आयु, जो प्रवेश की आयु थी वो 21 वर्ष से घटाकर 19 वर्ष कर दी। और इस आयु की कमी करने का जो मुख्य उद्देश्य था वो भारतीयों को, जो भारतीय नागरिक थे, उनको सिविल सेवा के प्रवेश में रोकना था।
लॉर्ड लिटन ने अलीगढ़ में एक मुस्लिम एंग्लो पाश्च विद्यालय, महाविद्यालय की स्थापना की। अलीगढ़ में एक मुस्लिम एंग्लो पाश्च महाविद्यालय की स्थापना। इसके बाद अठारह ईस्वी में पारित शस्त्र अधिनियम के अंतर्गत बिना लाइसेंस के हथियार रखने पर रोक लगा दी। 1878 ईस्वी में लॉर्ड लिटन ने एक अधिनियम पारित किया, शस्त्र अधिनियम, जिसके अंतर्गत सभी हथियार रखने के लिए लाइसेंस की आवश्यकता अनिवार्य कर दी। 1878 ईस्वी से 1880 ईस्वी में द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध हुआ। इस युद्ध में अफगानों ने अंग्रेज़ों पर बहुत अधिक मात्रा में हानि पहुंचाई और बहुत अधिक मात्रा में अफगानों को धन संपत्ति प्राप्त हुई। आगे बात करते हैं लॉर्ड रिपन के कार्यकाल की। तो लॉर्ड रिपन का कार्यकाल जो था वो 1880 ईस्वी से अठारह ईस्वी तक रहा। इसकी नियुक्ति गोल्ड स्टोन के नेतृत्व वाली लिबरल पार्टी के द्वारा हुई थी। जो लॉर्ड रिपन की जो नियुक्ति हुई वो गोल्ड स्टोन के नेतृत्व वाली लिबरल पार्टी के द्वारा हुई। उस समय जो लिबरल पार्टी का नेतृत्व करता था वो गोल्ड स्टोन था, उसके द्वारा लॉर्ड रिपन की नियुक्ति हुई। अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में लॉर्ड रिपन ने फैक्ट्री एक्ट पारित किया। अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में भारत में नियमित रूप से जनगणना की शुरुआत हो गई, जिसकी शुरुआत सर्वप्रथम लॉर्ड मेयो के कार्यकाल से हुई थी। उसकी जो नियमित रूप से शुरुआत हुई वो लॉर्ड रिपन के कार्यकाल से हुई। अठारह ईस्वी में इसने वर्नाकुलर एक्ट को समाप्त कर दिया। जो vernacular act Lord Ripon Lord Lytton ने पारित किया था, उसको लॉर्ड रिपन ने अठारह ईस्वी में समाप्त कर दिया। रिपन ने पुनः सिविल सेवा में प्रवेश की आयु को 21 वर्ष से घटा 19 वर्ष से बढ़ाकर 21 वर्ष कर दिया। इसने भारतीयों को प्रवेश का फिर से मौका दिया और इसने जो सिविल सेवा में प्रवेश की आयु थी 19 वर्ष जो लॉर्ड लिटन ने की थी, उसको बढ़ाकर पुनः 21 वर्ष कर दिया। शैक्षिक सुधार के अंतर्गत विलियम हंटर की अध्यक्षता में एक आयोग की स्थापना की, जो बाद में हंटर कमीशन के नाम से जाना गया। तो हंटर कमीशन जो था उसकी अध्यक्षता विलियम हंटर ने की थी और इसकी अध्यक्षता में एक आयोग की जो स्थापना हुई वह लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में हुई। अठारह ईस्वी में नमक कर को लॉर्ड रिपन ने कम कर दिया। अठारह ईस्वी में नमक कर लॉर्ड रिपन के द्वारा कम कर दिया गया।
अठारह में एल्बर्ट अधिनियम पारित हुआ। अठारह ईस्वी में एल्बर्ट अधिनियम पारित हुआ। अठारह ईस्वी में लॉर्ड रिपन ने एक अकाल संहिता की स्थापना की। इसने मैसूर को इसके पुराने शासक को वापस कर दिया। जो एल्बर्ट बिल पारित हुआ था उसके विवाद में रिपन ने इस्तीफा दे दिया। अपना कार्यकाल पूरा होने से पहले ही लॉर्ड रिपन ने इस्तीफा दे दिया। फ्लोरेंस नाइटिंगेल ने लॉर्ड रिपन को भारत का उद्धारक कहा था। जो भारत का उद्धारक की संज्ञा दी फ्लोरेंस नाइटिंगेल ने, वो लॉर्ड रिपन को दी। लॉर्ड रिपन के कार्यकाल के साथ ही भारत में स्वर्ण युग का आरंभ हो गया। भारत में स्वर्ण युग का आरंभ कहा जा सकता है, वो लॉर्ड रिपन के कार्यकाल से ही हुआ। तो लॉर्ड रिपन के बाद जो कार्यकाल आया, वो लॉर्ड डफरिन का आया। लॉर्ड डफरिन का कार्यकाल अठारह ईस्वी से अठारह ईस्वी तक रहा। इसके कार्यकाल जो का जो मुख्य युद्ध था, वो तृतीय आंग्ल वर्मा युद्ध हुआ। तो तीसरा अंग्रेज़ों और वर्मा का युद्ध हुआ, जो अठारह से अठारह ईस्वी तक हुआ। इसमें अंग्रेज़ों की जीत हुई और वर्मा अंग्रेज़ी राज्य का हिस्सा बन गया। जो तीसरा आंग्ल वर्मा युद्ध हुआ, उसमें अंग्रेज़ों की जीत हुई और वर्मा अंग्रेज़ी राज्य का हिस्सा बन गया। अठारह ईस्वी में बंगाल में, अठारह ईस्वी में अवध में और अठारह ईस्वी में पंजाब में टेनेंसी एक्ट पारित हुआ। टेनेंसी एक्ट एक बहुत ही महत्वपूर्ण एक्ट था, जो अठारह में जो पारित हुआ सर्वप्रथम बंगाल में, इसके बाद यह अठारह और अठारह में पंजाब में भी लागू हुआ। इस एक्ट में यह निर्णय हुआ कि जो जमींदार थे वो अपनी इच्छा के अनुसार किसानों से उनकी ज़मीन नहीं छीन सकते हैं। सो जो टेनेंसी एक्ट था वो अठारह ईस्वी में बंगाल से पारित हुआ और बाद में अवध और पंजाब में यह पूर्ण रूप से लागू हो गया। तेरह फरवरी अठारह ईस्वी में डफरिन के कार्यकाल में ब्रिटेन की महारानी भारत आई। इसके बाद अठारह ईस्वी में लेडी डफरिन फंड नामक एक फंड की स्थापना की। लॉर्ड डफरिन ने लेडी डफरिन फंड की स्थापना की अठारह ईस्वी में और यह फंड स्त्रियों की रक्षा के लिए कार्य करता था। तो ये जो फंड था, लेडी डफरिन फंड, ये स्त्रियों की रक्षा के लिए कार्य करता था और इसकी स्थापना लॉर्ड डफरिन ने अठारह ईस्वी में की थी। 28 दिसंबर अठारह ईस्वी को बंबई में ए ओ ह्यूम ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की। तो लॉर्ड डफरिन के कार्यकाल में जो मुख्य बात हुई वह यह थी कि 28 दिसंबर अठारह ईस्वी में ए ओ ह्यूम ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना बंबई में की। इसके बाद जो कार्यकाल हुआ वह लॉर्ड लेंसडाउन का हुआ। लॉर्ड लेंसडाउन का कार्यकाल अठारह से अठारह ईस्वी तक रहा।
इसने मार्टिन डूरंड की अध्यक्षता में, जो लेंसडाउन था, उसने मार्टिन डूरंड की अध्यक्षता में एक मंडल अफ़गानिस्तान भेजा, जिसका परिणाम अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में भारत और अफ़गानिस्तान के मध्य सीमा निर्धारण के साथ हुआ और इस सीमा का जो नाम रखा गया वो डूरंड रेखा रखा गया। चूँकि यह मार्टिन डूरंड की अध्यक्षता का मंडल था तो इस वजह से इसका नाम भी डूरंड रेखा रखा गया, जो भारत और अफ़गानिस्तान के मध्य की सीमा रेखा है, उसका निर्धारण अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में हुआ। अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में द्वितीय फैक्ट्री एक्ट पारित किया। लेंसडाउन ने द्वितीय फैक्ट्री एक्ट पारित किया अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में, जिसमें महिलाओं को 11 घंटे से अधिक काम पर रोक लगा दी और साप्ताहिक छुट्टी की भी व्यवस्था की। सप्ताह में एक दिन छुट्टी और महिलाओं को अधिकतम 11 घंटे कार्य पर इसने नियम बना दिया। अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी के मणिपुर विद्रोह को लेंसडाउन ने सफलतापूर्वक समाप्त किया। जो अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी का जो मणिपुर विद्रोह था उसको लेंसडाउन ने सफलतापूर्वक समाप्त किया। अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में तिलक ने गणपति उत्सव की घोषणा लेंसडाउन के कार्यकाल से की। लेंसडाउन के बाद जो कार्यकाल हुआ वो लॉर्ड एलिगन द्वितीय का रहा, जो अठारह सौ चौरानवे ईस्वी से लेकर अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी तक रहा। जो लॉर्ड एलिगन द्वितीय का कार्यकाल था वो अठारह सौ चौरानवे ईस्वी से अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी तक रहा। इसके कार्यकाल में अठारह सौ पंचानवे ईस्वी से अठारह सौ अट्ठानवे ईस्वी तक बिहार, पंजाब, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में भीषण अकाल पड़ा। अकाल की जांच के लिए इसने जेम्स लायन की अध्यक्षता में एक लायन कमेटी की स्थापना की। जो लायन कमेटी का गठन हुआ वो अकाल की जांच के लिए अठारह सौ पंचानवे से अंठानवे के बीच जो अकाल पड़ा उनकी जांच के लिए लॉर्ड एलिगन द्वितीय ने किया। एलिगन ने भारत के विषय में जो कथन कहा था वह इस प्रकार था कि भारत को तलवार के बल पर विजित किया गया है और तलवार के बल पर ही इसकी रक्षा की जाएगी। यह कथन कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है और बहुत ही महत्वपूर्ण कथन है कि भारत को तलवार के बल पर विजित किया गया है और तलवार के बल पर ही इसकी रक्षा की जाएगी। यह कथन लॉर्ड एलिगन द्वितीय का था। तो फ्रेंड्स, अगले वीडियो में हम जानेंगे लॉर्ड कर्जन और जो शेष गवर्नर जनरल्स और वायसराय बचे हैं उनके बारे में। और इस सीरीज के आधुनिक भारतीय इतिहास की सीरीज के सारे वीडियोस प्राप्त करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन से लिंक प्राप्त कर सकते हैं। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें और अपने सुझाव में कमेंट्स बॉक्स में बचाएं। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।